आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरोकार नमस्कार प्राइम टीवी में आपका स्वागत है मैं हूँ आपके साथ शुक्षा महरोत्रा यूपी में 2022 विदास बचनाओं में प्रचंड जीत के बाद भाजपाब 2024 के रण में जुट गई है जिसके लिए पार्टी के मंत्री से लेकर कारेकरता भी एक्टिव मोड में नजर आ रहे हैं देखिए रिपोर्ट 37 साल बाद यूपी में तिहास बनाने वाली भार्दी जन्ता पार्टी अब 2024 में होने वाले लोकसभा चुनाव में भी जीत की गाथा लिपने को तयार है जिसके लिए CM योगी अधितनाथ ने भार्दी जन्ता पार्टी उतर प्रदेश की पहली कारिसमीती की बैठक का उद्ध घातन किया लखनाओ के किंग जॉर्ज मेडिकल युनिवर्सिटी के अटल बिहारी बाचपई साइन्टिफिक कन्वेंशन सेंटर में भाजपा कारिसमीती की एक दिवसी बैठक में मुख्यमंत्री के स्वागत कारिक्रम की अधिक्षता कर रहे प्रदेश अध्यक्षिर स्वतंत्र दे देव सिंग ने किया इस मौके पर सीम योगी अधितनात ने पार्टी के पतादिकारियों समेत नेताओं को भी संबोधित किया जिसमें सीम ने कहा कि तमाम मितकों को तमाम शडियंत्रों को धूल धूसरीद करते हुए भाजपा ने उत्तर प्रदेश में अपना कारिकाल और खड़ा रहता था आज उन सभी योजनाओं में लगभग चार दरजन ऐसी योजनाये हैं जो योजनाए इस आफ लीविंग के लक्से को प्राप्त करने में सफलता प्रदान करती है उन योजनाओं में जिन में पहले उत्तर प्रदेश का कोई अस्तान नहीं होता था प्रांट मोदी का जादू 2019 में 2014 से भी जादा देखने को मिला। एतिहासी प्रदैशन करते हुए बीजेपी 2014 से भी जादा सीटे 2019 में जीती थी। बीजेपी ने 2019 के लोगसभा चुनाव में अपने दम पर 300 के आकड़े को हासिल किया था। और NGA गटवंधन कुल 352 सीटे जीतने में सफल रहा है। बीजेपी की जीत में प्रियम मोदी का चहरा और बीजेपी चीफ अमिट श्याहर रर्नीती को एहम माना जा रहा था। वही कॉंग्रेस की बात करें तो पार्टी 2019 में महज 52 सीटों पर ही सिमट कर रह गई थी। में प्रियम मोदी का करिश्मा देखने को मिला था। वही जादू भाजपा 2024 के लोगतवा चुनाओं में भी कायम रखना चाहती है। जिसकी तयारी भाजपा ने यूपी से शुरू कर दी है। वियोर रिपोर्ट प्राइम टीवी। 2024 में सभी राजनितिक पाठिया तयारियों में जुट चुकी हैं। अब देखना यह होगा कि किसकी तयारी रंग लेकर आती है। या रुकेंगे छोड़ी से ब्रेक के लिए जल्दा जिरूंगे। आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरोकार।